बूर्णिंग आज है हमारे ब्लोग का साथवा दिन लेकिन आज का सुवा मेरे लिए गुड नहीं कि ना नीन पूरी हुए और ना आज मन सांथ पर भी चलो दिन का सुरुआत करते हैं आज थंड थोड़ी लग रहे थी तो हमने जैसे बालकोनी में निकला तो देखा थी काफी फॉक थी आज ये जैसा आप देख सकते हो अब हमें सुवा सुवा निकलना था तो चलो फटा-फट से रेडी हो जाते हैं ब्रसुरस करके तो मैं जल्दी से जाना भी होगा जैसा आप देख सकते हो आज बहुत ज्यादा फोग है यह रहा हमेरे चत्पे से नजारा लबक सौ मिटर से आगे कुछ भी दिखने रहा तो देखते हैं अच धंडी कैसी होती है कि इन विकल तो धूप नहीं था देखते हैं आज दूप होती है यह नहीं होती है चुलो हम दिन का सुरवात करते हैं लैची वाली चाय के साथ चाय पीके अब हम निकल रहे हैं नए वाले घर के पास ही फिर से और जब हमें चान आई हैं तो सबसे पहले तो हमेशा की तरह से फटी बस और आप भी कभी भी बिना हेलमेट के बाइक ना चला है यह काफी ज्यादा सकता काफी होने वाली अब मैं पहुचके अपने गड़ यह कलका हुवा काम चौकट फाया लगा था यह लोग आ चुके हैं काम करने के लिए थंड बहुत थी तो सब आग जला के बैठे हुए थे सब देख सकते हो नौ बज गया और फोग अभी भी लगादार कम होने का ना तो निकलूंगा अपने घर अब मैं आ गया मार्केट क्योंकि मुझे कुछ काम था अब यह ज्यादा कुछ काम तो है नहीं तो इस काम के बाद हम करेंगा आज दिन बर आ रहा है काम हो जाने के बाद हम करते हैं अब डेक फास्ट आज दिन भर दूप नहीं निकली होपसो क कल का दिन बेटर हो इससे यह रहा साम का व्यूव और देखते हैं कल कासा होता है और थंडी कैसी होती है लक्ष देख रहा काटूं तो हम बैठ के सोच रहे थे कि क्या करें क्योंकि आज बिल्कुल मेरा मन तो बिल्कुल नहीं लग रहा था उसके बाद हम जाते हैं डिनर कर डिनर में ताज पाबाज जो खा के थोड़ा मेरा मूड सही हुआ पर आप मैं सोच रहा हो के क्या करूं हम कोई मूवी देखेंगे उसका रिव्यू में कल आपको बताऊंगा तक तक के लिए गुड नैट आज का ब्लोग यहीं कतम करते हैं